Hello everyone, my name is Amit Juneja और मैं आप सब लोगों का आपके अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ आज मैं आप सब लोगों को पताने वाला हूँ कि गॉर्मेंट ने 3% का चार्ज एपलाई कर दिया है ट्रांसफर केस के अंदर अगर आप कोई भी प्रोपर्टी जोकी अंडर कंसक्षन है उसको बेचते हो तो गॉर्मेंट ने उसके उपर 3% का चार्ज लगा दी है ट्रांसफर के रूप में पहले जो है आप लोगों को पता है कि अगर आप जो है अंडर कंसक्षन प्रोपर्टी बेचते हो Builder आपसे transfer fees के रूप में कुछ charge आपसे लेता था लेकिन आज की date में government ने भी आपके उपर transfer fees लगा दिया है वो भी 3% की मैं आपको एक example के हिसाब से समझाता हूँ Suppose करो आपकी unit की costing 2CR की है तो आपने अभी तक उसकी payment approximately 1CR के आसपस कर दिया है जो की 50% के आसपस आप पे कर चुके हो builder को अभी तक और आपने जो है इसको sale out कर दिया किसी another person को तो अब government ने क्या करा है कि 1CR जो आप builder को अभी तक पे कर चुके हो उसके उपर आपको जो है 3% की duty पे करनी पड़ेगी अगर आपको transfer करवाना है government ने ये duty इसलिए impose करी है क्योंकि आपको पता है कि एक project आया था अभी कुछ दिनों पहले जिसके अंदर जो है approximately 8CR के आसपस का rate था अब लोगों ने क्या करा कि उसके अंदर 10% की amount builder को दी उसके बाद उन्होंने sell कर दिया जो 10% की amount approximately 80 लाग के आसपस उन्होंने pay करी और 70-80 लाग के आसपस ही premium उन्होंने जो है market में sell करकर उस project के अंदर कमाया भी है government को लगा कि under construction property पर काफी transaction हो रही है और इसके उपर भी हमें कुछ न कुछ tax impose करना चाहिए जिसकी वज़ा से हमारा revenue generate हो तो इसलिए government ने ये plan करकर जो है ये implement कर दिया 3% का duty आप ये मान का चलो कि आप 3% की duty तो ये pay कर ही रहे हो इसके अलावा जब आप पूरी payment कर दोगे builder को balance amount भी तो उसके बाद आप जब registration कर आओगे अपने नाम पर तो आपको पूरी की पूरी stem duty पे करनी पड़ेगी जो की 6-7% जो भी amount की होगी आपको जो है ये 3% की rebate नहीं मिलेगी तो इसलिए जो है government अपना घर भरने के लिए नए-नए tax impose कर रही है और लोगों को इसके regarding काफी दिक्कत भी आ रही है अब सबसे बड़ी दिक्कत तो उन investor के लिए आ जाएगी जो की projects के अंदर investment करते थे और उसके बाद उसको जो है resale में बेच देते थे अब उनको जो है duty भी extra payment करनी पड़ेगी पहले तो यह होता था कि नए project आ रहे है उसके अंदर first transfer free दे रहा है builder second transfer पर ही आपको charge लगएगा लेकिन अब जो है अगर builder आपको first transfer free दे रहा है लेकिन आपको government की जो 3% की fees है वो आपको bear करनी ही पड़ेगी बाकी मेरे पास इस से related कोई और news भी आएगी तो मैं आप लोगों साथ जरूर शेयर करूँगा अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और channel को subscribe कर दे thank you so much